हेलो फ्रेंड्स तो आज हम एक नई सीरीज शूरू कर रहे हैं और इस सीरीज में हम आपको वाइस की जो साइन्स है जो सिंगे की साइन्स अुसको बताएंगे तकि आप अपने खुद की पॉलम्स को समझ सकें क्यों हो रही है přill मुफ मुफराई और खुल सोचे कि कैसल को सभी कर सकते हैं तो देखें जो आउज हम प्रिडूश करते है वह बिडीकली तीन ऊपें क्या स्केरिदूस को से 3 B इसा से अवाज करते हैं तो यहां से हम हवाए फिकते हैं है यहारे आएज में लिए से बल मझा हलें इसकाzam मुखण करने बें रिगना मेर करते हैं… अबने इलेक्रिक गिटार को भी देखा हो कि मत्स्ट्रिंग करते हो तो अवाज के बहुत ही कम आता है कुछ आदे ही नहीं बोल जुब लेकिन अलग से अम्ट्रिफार होता है एसी acoustic guitar में एक बड़ा सा डबा रहता है वो जो लखडी का basically जो बड़ा सा portion रहता guitar का string के लावा का उसके अंदर में जो है अवाज एक बड़ी से hold it through ऐसे ही हमारी आवाज भी जो है अल्दो वोकल कॉर्स से produce होती है लेकिन mouth में और nose में यहापे जो gaps होती है जगे होती है वहाँ पर amplify होती है तो यह इसको resonance बोलते है और जो तीसरा system है voice का है तो यह तो हमने दो system की बात करी एक हो गया source आवाज यह से produce होती है और दूसरा आवाज जिससे volume आता है उसमें वावर आती है अब तीसरा system जो है वह खासत और से instruments में होता है लेकिन आवाज वह शब्द बोलते हैं उसमें जो आवाज बोलते हैं साथि चाथे शब्द भी होते हैं उसमें vowels होते हैं तो वह आते हैं तंग और mouth की position से उससे तंग और mouth जो है वह आवाज अपनी position चेंज करके जो आवाज बेसिक आवाज उसको modulate करती है और उससे जो है vowels और consonants produce होते हैं तो अब हम इन तीनों systems को आके और detail में देखेंगे और में क्या-क्या defects हो सकते हैं और और आके डिसक्स करेंगे हम पहले एक बाद समझेंगे कि आवाज कैसे produce होती है और कहीं भी एक्षिली इन तीनों system में कहीं भी defect होगा आपके बोली की तरीके में आपके इन system को यूज करने के तो एक तरह से आप देखें तो हमारा जो पूरा body है वह इतरह इंस्ट्रुमेंट ही है तो आप और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर किजिए थेंक यू